किससे पंगा लिया है तूने? ये सारे के सारे चेन्नई के टॉप टेन गुंडे हैं, टुकड़े टुकड़े कर देंगे तेरे। बहुत बड़ी गलती की है तूने यहाँ अकेले आकर।
<laughs> मुन्ना, झुंड में तो सुअर आते हैं, शेर अकेला ही आता है।
दोस्तों, वैसे तो भारत में किसी भी मूवी को रिलीज़ करने के लिए कोई अच्छा या छुट्टी वाला दिन देखा जाता है या मूवी को ऐसे समय पर रिलीज़ किया जाता है जब कोई त्यौहार आने वाला हो, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को थिएटर तक लाया जा सके और वो मूवी को देख सके। लेकिन दोस्तों, आज हम जिस एक्टर की बात करने वाले हैं उनकी फिल्म कभी भी एवं किसी भी दिन रिलीज़ कर दी जाए, छुट्टी तो अपने आप ही हो जाती है। जी हाँ दोस्तों, हम बात कर रहे हैं Superstar Rajinikanth के बारे में, जिनको लोग एक एक्टर एवं सुपरस्टार के रूप में ही नहीं मानते, बल्कि इनको भगवान का भी दर्जा दिया जाता है। यहाँ तक कि दक्षिण भारत में Rajinikanth के नाम पर कई मंदिर भी बनाए गए हैं, जहाँ पर लोग उनकी पूजा करते हैं। मुझे तो दोस्तों नहीं लगता कि जो दर्जा Superstar Rajinikanth को दिया गया है वह दर्जा दुनिया में किसी एक्टर को दिया गया है। लेकिन दोस्तों, Rajinikanth की इस अद्भुत सफलता के पीछे बहुत ही बड़ी संघर्ष छुपी हुई है। वो क्या है एवं Rajinikanth के जीवन से जुड़ी सभी बातों को आज हम जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से। मैं आप सभी का दोस्त एंड होस्ट REYANSH CHOYAL लेकर आया हूं आप सभी के सामने Rajinikanth सर की वो कहानी जिसको शायद ही आप लोग जानते होंगे, एवं वे किससे किस तरह से संघर्ष करने के बाद आप इस मुकाम पर पहुंचे हैं। अगर आप रजनी सर के फ़ैन हैं तो वीडियो के अंत तक बने रहिए एवं जानिए Rajinikanth सर की जीवन की कहानी। Rajinikanth सर का जन्म बारह दिसंबर उन्नीस सौ पचास को कर्नाटक के बेंगलोर में एक मिडिल क्लास मराठी फैमिली में हुआ था। बचपन में उनके माता-पिता ने उनका नाम छत्रपति शिवाजी के नाम पर शिवाजी राव गायकवाड़ रखा था। Rajinikanth के पिता का नाम रामोजी राव गायकवाड़ था। वे पेशे से पुलिस कांस्टेबल थे और उनकी मां का नाम जीजाबाई था, जो एक हाउसवाइफ थी। Rajinikanth के दो भाई एवं एक बहन है। चारों भाई बहनों में Rajinikanth सबसे छोटे हैं। Rajinikanth की पढ़ाई की बात करें तो इनकी पढ़ाई गो गोवीपुरम गवर्नमेंट स्कूल से की है। वे बचपन से ही पढ़ाई में काफ़ी होशियार थे, साथ ही साथ उनको खेल कूद में भी काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट था। Rajinikanth की फैमिली में सभी मराठी भाषा में बात किया करते थे एवं साथ में वे बेंगलोर का लोकल लैंग्वेज कन्नड़ भी सीख लिया। जब Rajinikanth केवल नौ साल के ही थे तब उनकी मां का देहांत हो गया। उसके बाद उनके भाई ने उनको पढ़ाई के लिए रामाकृष्ण मिशन के अंतर्गत चलाए गए एक मठ में भेज दिया। वहां पर Rajinikanth को पढ़ाई के साथ साथ भारतीय संस्कृति एवं वेदों की भी जानकारी प्राप्त हो गई। मठ में रहते हुए उन्होंने नाटकों में काम करना शुरू कर दिया। एक बार उन्होंने महाभारत में एकलव्य का दोस्त का रोल किया था। उसके द्वारा की गई इस एक्टिंग को देखकर लोगों ने उनको काफ़ी पसंद किया गया। छठी क्लास के बाद Rajinikanth की पढ़ाई आचार्य पब्लिक पाठशाला से की और साथ में बहुत सारे नाटकों में भी हिस्सा लेते रहे, जिसमें थिएटर की तरफ उनका शौक बढ़ता रहा और एक्टिंग की तरफ अपना करियर बनाने का सोचा। लेकिन उसके बाद स्कूलिंग के समय से ही उनकी पारिवारिक स्थिति बहुत ही ख़राब होती चली गई और अपनी पारिवारिक स्थिति के लिए बेंगलोर और मद्रास में बहुत सारे छोटे मोटे काम करना शुरू कर दिया, जिसमें वे सबसे पहले कूली का काम करने लगे। लेकिन वहाँ पैसे बहुत कम मिला करते थे, इसलिए उन्होंने कारपेंटर का काम करना शुरू कर दिया। उसी दौरान बेंगलोर बस ट्रांसपोर्ट में बस कंडक्टर की वैकेंसी आई, उन्होंने उसमें क्वालिफाई कर लिया। फिर वे बस कंडक्टर की नौकरी करने लगे, जिससे उनकी पारिवारिक स्थिति में सुधार होने लगा। वे इस जॉब को करते हुए थिएटर की दुनिया में अलग हो गए थे, लेकिन उन्होंने कंडक्टरी करते हुए एक्टिंग करना नहीं छोड़े थे। वे बस में कंडक्टरी करते हुए अलग अलग तरह की एक्टिंग किया करते थे, जिससे बस में सफ़र करने वालों को एंटरटेनमेंट कर सके। इसके लिए वे काफ़ी फेमस हो गए थे। यहाँ वे बस कंडक्टरी का काम तो कर रहे थे, लेकिन ये उनके पैशन से बहुत अलग था। उसी दौरान Rajinikanth ने मद्रास फिल्म इंस्टीट्यूट का एक एड न्यूज़पेपर में देखा, जिसमें फिल्मों की एक्टिंग का कोर्स करवाती थी। यह बात उन्होंने अपने घर पर की, लेकिन घर में पैसों की कमी होने के चलते उनको ज़्यादा सपोर्ट नहीं मिला। लेकिन Rajinikanth के साथ काम करने वाले उनके एक दोस्त राज बहादुर ने Rajinikanth के एक्टिंग की तरफ उनके पागलपन को देखा था और इसी वजह से उन्होंने मद्रास फिल्म इंस्टीट्यूट में एडमिशन के लिए Rajinikanth की पूरी मदद की और फिर Rajinikanth ने कंडक्टर की जॉब को छोड़ दी एवं उन्नीस सौ तिहत्तर में एक्टिंग सीखने लगे। कुछ पैसों के लिए Rajinikanth जगह जगह जाकर एक्टिंग किया करते थे। एक बार इंस्टीट्यूट में ही नाटक के समय फेमस डायरेक्टर के बालचंद्रन की नज़र Rajinikanth पर पड़ी और वे उनकी एक्टिंग में इतना प्रभावित हुए कि उन्होंने Rajinikanth को अपनी एक तमिल फिल्म के लिए साइन कर लिया और साथ में Rajinikanth को तमिल सीखने के लिए सुझाव दिया।
के बालाचंद्रन के कहने पर Rajinikanth ने तमिल भाषा भी सीख लिया। अब उन्हें मराठी, कन्नड़ एवं तमिल भाषा की जानकारी हो गई थी। उसके बाद सन उन्नीस सौ पचहत्तर में के बालाकृष्ण की फिल्म अपूर्वा रागंगल से Rajinikanth ने अपना फिल्मी सफ़र शुरू किया। उसमें उन्होंने एक विलन का रोल निभाया था। वैसे देखा जाए तो उनका रोल कोई ख़ास नहीं था, लेकिन इतना था कि उनकी एक्टिंग को देखकर लोग उनको पहचानने लगे। उनकी एक्टिंग के दम पर उसी साल उन्हें एक और मूवी कथा संगम में भी रोल मिल गया। फिर उसके बाद से Rajinikanth ने फिर कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा और अपनी यूनिक एवं अलग एक्टिंग के बदौलत तमिल फिल्मों से सुपरस्टार बन गए। उसी दौरान उनकी मुलाकात लता रंगाचारी से हुई, जो अपने कॉलेज के मैगज़ीन के लिए उनका इंटरव्यू लेने आई थी। Rajinikanth ने उनको जब देखा तो उनका अपना दिल दे बैठे और छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ इक्यासी को तिरुपति, आंध्र प्रदेश में शादी कर ली। बाद में उनको दो बेटियां हुई, जिसमें बड़ी बेटी का नाम ऐश्वर्या Rajinikanth एवं छोटी बेटी का नाम सौंदर्य Rajinikanth है। बड़े होकर ऐश्वर्या ने जाने माने एक्टर धनुष से शादी कर ली और छोटी बेटी सौंदर्य Rajinikanth ने तमिल फिल्मों के डायरेक्टर एवं प्रोड्यूसर के तौर पर काम करने लगी। तमिल फिल्मों के सुपरस्टार बनने के बाद Rajinikanth ने हिंदी फिल्मों में भी काम कदम रखा और उनकी पहली हिंदी फिल्म अमिताभ बच्चन के साथ अंधा कानून कानून में काम किया। उसके बाद उन्होंने तमिल के साथ साथ किसी हिंदी भाषा में बहुत सारी फिल्मों में काम किया। Rajinikanth ने अभी तक बहुत सारी साउथ एवं हिंदी फिल्मों में काम किया है, जिसमें से कुछ फिल्में मुंद्रु मुदिचू, गायत्री, प्रिया, जॉनी, रॉय रॉबर्ट रहीम, अंधा कानून, जॉनी ज, जॉन जॉनी जनार्दन, आखिरी संग्राम, इंसाफ कौन करेगा, जुल्म की जंजीर, मेरी अदालत, गंगवा, महागुरु, आज का दादा, वफादार, भगवान दादा, दोस्ती दुश्मनी, असली नकली, उत्तर दक्षिण, तमाचा, भ्रष्टाचार, चालबाज, किशन कन्हैया, फरिश्ते, खून का कर्ज, हम, फूल बने अंगारे, दलपति, त्यागी, चोर के घर चोरनी, इंसानियत के देवता, आतंक ही आतंक, क्रांतिकारी, आगाज, बुलंदी, बाबा, रोबोट, कबाली एवं रोबोट टू पॉइंट ज़ीरो जैसी फिल्मों में काम किया। दोस्तों, Rajinikanth की सबसे बड़ी बात यह है कि आज भी वे इतने बड़े सुपरस्टार होने के बावजूद भी ज़मीन से जुड़े हुए हैं। वे फिल्मों के बाहर असल ज़िंदगी में एक आम आदमी की तरह दिखाई देते हैं।
वे दूसरे सफल लोगों से अलग असल ज़िंदगी में छोटे धोती कुर्ता पहनते हैं। जब कोई भी व्यक्ति उनसे किसी प्रकार की मदद मांगने के लिए आते हैं तो वे उन्हें कभी खाली हाथ नहीं जाने देते। दोस्तों, Rajinikanth ने कभी भी अपनी सफलता को अपने ऊपर हावी नहीं होने दिया। शायद यही कारण है कि उनके प्रशंसक उनको प्यार ही नहीं करते बल्कि उनको पूजते हैं। आपका बहुमूल्य समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों, आप सभी को Rajinikanth की कौन सी मूवी पसंद है एवं आप उनके जीवन के बारे में क्या कहना चाहते हैं, लिख दीजिए अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में। एवं हमारा वीडियो आप सभी को पसंद आया है तो इसे लाइक करना ना भूलें एवं इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें एवं बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि हमारे चैनल पर आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आप सभी को सबसे पहले मिल जाए।